सुवाइस आज के सुडियो के दर हम बात करने वाले क्लास 11 मैंसके चाप नुम्बर 1 सेट्स की एक्सिसाइस 1.2 के कुश्यंस की बारे में अब इससे पहले वाले वीडियो के दर मैंने सारा का सारा कॉंसप्ट आपको बता दिया है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन करते हैं आप महां से चेक आउट कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं कुश्य नुम्बर 1 से तो कुश्य नुम्बर 1 हमसे बोल रहा है which of the following are example of null set हमें बताना है कि इन कुश्यंस में से कौन सा जो है बताना है जो कि 2 से डिविजिबल हो अब पहली चीज तो यह ओड नंबर क्या होता है गर मैं आपसे पूछो कि ओड नंबर होते हैं क्या है तो हम कहेंगे कि दीदी जो नंबर 2 से डिवाइड नहीं होते हैं वो ओड नमबर होते हैं तो इसने हमसे क्या बोला कि इसने बोला कि ओड नेच्रल नमबर बता दो जो कि 2 से डिवाइड हो रहे हो ऐसा कोई नमबर हो सकता है जो 2 से डिवाइड होगा और नेच्रल नमबर किसे बोलते हैं वो नमबर जो 1 से लेकर के इंफिनिटी तक जाते 1 2 3 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, यह सब क्या है, नेट्रल नंबर्स है, तो ओर नेट्रल नंबर का मतलब तो यही हुआ ना, और कोई बेसा ओर नंबर नहीं है, जो कि 2 से डिवाइड हो रहा हो, तो इस कंडीशन में हम बूल देंगे, कि यह जो सेट होगा न, इसके अंदर कुछ नहीं नहीं नहीं है, जो 2 से डिवाइड हो जाए, तो अब हम इसको लिखेंगे कैसे, हम यहाँ पर लिखेंगे, there is no old natural number, old natural number, which is divisible by 2, तो यह क्या हो जाएगा, एक नल सेट हो जाएगा, this is a, नल सेट, क्योंकि इस सेट के अंदर कुछ में नहीं होगा, कोई भी ऐसा old natural number नहीं है, जो कि 2 से डिवाइड हो रहा हो, तो सेट के अंदर कुछ नहीं होगा, तो यह क्या है, एक नल सेट है, अब बात कर लेते हैं second question की, तो second question हम से बोल रहा है, set of even prime numbers, हमें बताने कि even prime numbers कौन कौन से होते हैं, तो देखो सारे के सारे जो prime numbers होते हैं, वो जो है old होते हैं, सिवाए एक number के, और वो number है 2, 2 सबसे छोटा prime number है, और 2 क्या है, एक even prime number है, अब यहाँ पर बहुत सारी बच्चे होंगे, जो उनको यह पता नहीं होगा कि prime number क्या होता है, तो भाई, कोई भी शरम की बात नहीं है, मैं बताती हूँ क्या होता है prime number, तो prime number हम उन numbers को बोलते हैं, जो number या तो सिर्फ खुद से divide होते हैं, या फिर जो है, किसी दूसरी संख्या से divide होते हैं, जिसे कि 1, ठीक है, या तो खुद से divide होंगे, या फिर 1 से divide होंगे उन्हें हम बोलते हैं अब प्राइम नंबर्स अब example के लिए जैसे कि आप ले लो 2 2 क्या है देखो 2 या तो 2 से divide होगा या फिर 2 जो है 1 से divide होगा अब यहाँ पर वैसा वाला divide होने की बात नहीं होगा कि 2 को गर अब 3 से divide करते हैं तो हमारे पस पॉइंटों में answer आएगा divide तो हो जाएगा लेकिन पॉइंटों में answer आएगा तो हम यहाँ पर बात करें perfectly divide होने की तो 2 या तो खुद से divide होगा perfectly या फिर 1 से divide होगा तो यह क्या है एक prime number है ऐसे ही 3 3 या तो 3 से divide होगा या फिर 1 से divide होगा तो ये भी क्या है एक prime number है तो समझ में आगया prime number क्या होता है तो हमारे पास जितने भी ऐसे numbers है जो या तो खुद से रिवाइड होते हैं या फिर बन से रिवाइड होते हैं उन्हें हम बोलते है prime numbers तो यहाँ पर देखो यहाँ पर हमारे पास set of even prime number में क्या आ जाएगा set of even prime number उसने हमसे यही पूछा ना कि set of even prime number लिखना है हमें ठीक है यहाँ पर कौन सा हो जाएगा even कौन सा number होता है जैसे कि 2, 3, 5, 7 यह क्या है 11, 13 यह क्या है prime numbers है अब इन में even कौन सा है तो 2 ही even है 2 जो है 2 से divide हो जाएगा ठीक हम 2 से divide नहीं कर सकते तो जो भी numbers जो 2 से divide होते है वो जो है even numbers होते है और जो number 2 से divide नहीं होते वो old numbers होते है तो यहाँ पर सिर्फ 2 जो है 2 से divide होगा तो हम बोल देंगे 2 क्या है एक even prime number है यहां पर हमारे पास value आ गी, है ना, हमारे पास set गें इक element आ गया, तो यह एक no set नहीं होगा यह घूंकि no set की definition तो यह होती है ना कि is set गेंदर कुछ भी नहीं होता है, लेकिन यहां पर तो हे यहां पर 2 है, यहां पर एक element है, accept के अंदर भोलें यह null set नहीं है यहाँ पर आप लिख दोगे this is not a null set null set अब यहाँ पर ना मुझे यह बताओ कि यह कौन सा set है null set तो यह नहीं है लेकिन कौन सा set है तो देखो भाई इस set के अंदर सिर्फ एक element है और मैंने आपसे बोला था कि जब कभी इस set के अंदर सिर्फ एक element हो उसे हम बोलते हैं singleton set तो यहाँ पर आप ऐसे भी लिख सकते हो कि this is the singleton set ठीक है यह सिर्फ और सिर्फ जो है extra knowledge के लिए ठीक है अगर यह question कही न कहीं बन जाता है बोके exams के अंदर अगर आप यह लिख देते हो जो एकस है न वो क्या है 5 से छोटा है और 7 से बड़ा है हमें ऐसे natural number बताना ही जो कि 5 से छोटा हो और 7 से बड़ा हो तो देखो भाई मैं यहाँ पर आपको लिख के देती हूँ फिर आप मुझे बताना कि ऐसा कौन सा number होगा ऐसा number ऐसा natural number जो कि 5 से तो छोटा है है there is no natural number which is less than 5 and greater than 7 greater की spelling के लिट होगी है greater than 7 तो यहाँ पर हम बोल देंगे कि यह set क्या है यह एक null set है क्योंकि इस set के अंदर कोई element ही नहीं होगा तो set is a null set ठीक है इस set के अंदर कोई element होगा ही नहीं क्योंकि 7 से बढ़ा और 5 से छोटा कोई number होता ही नहीं है अब बात कर लेते हैं fourth part की तो fourth part में हमसे बोला है कि why such that why is a point common to any two parallel lines अब देखो भाई इसलिए कि आप बोला हमसे कि हमारे पास देखो parallel lines कि से बोलती है ऐसे कुछ lines होती है यह जो लाइन इसके parallel मतब दोनों साथ साथ जा रही हैं लेकिन कहीं पर भी जो है यह मिलेंगी नहीं आपस से इंटरसेक्टर नहीं होंगी ठीक है आपस में कट नहीं होंगी इनको हम बोलते है parallel lines इसने बोला कि इसमें चरब दोनों लाइन में common point बता दो कोई common point बता दो इन दोनों parallel line में अब भाई जब यह दोनों मिली नहीं रही है कहीं पर इनके बीच में common point कौन सा होगा common point तो तब होता ना जब यहाँ पैसरे कि अगर ऐसे कोई line होती वह ऐसे कि ऐसे जान होथी यह से जान होती है तो इसको को में बोले थकि कुमन पुईंट है लेकिन जो दो programs है उनके बहुंत में और हमारे बाउंन ही नहीं है तो सेट के अंतर काई नहीं होगा क्योंकि इसने बोलाई कि जो हैसेट के इसके एंदर क्या है नहीं है दो parsley लाइन के बीच में यहां पर देंगे फूर्थ वाले पार्ट में टू पैरिलल लाइन्स एव नो कॉमन पॉइंट यह भी क्या हो जाएगा इस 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 अंदर भी कोई अलिमेट नहीं होगा इस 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 सेट हो गया आपका फूर्थ पार्ट कंप्लीट अब फिफ्ट पार्ट आपसे बोले सुर्ड फिफ्ट पार्ट नहीं है अब हम बात करते हैं साइकंड क्यूशन की तो क्यूशन बर सैकंड हमसे यहां पर बोल रहा है विच ओफ दे सेट और फाइनाइट और कि लास्ट एलिमेंट कौन सा होगा सेट के अंदर कितने एलिमेंट प्रेजेंट होंगे उसे हम बोलते हैं इन्फाइनाइट सेट आगे बात समझ में और अगर ज्यादर ध्यान से ज्यादर डीपली समझना है तो भाई कॉंसेट वाल वीडियो देख लो फर्स पार्ट हमसे बोला है द्र सेट वोल समझेट वेढ़ान हमें बदाना है कि एक साल में महीने होते हैं क्या हो एक फाइनाइट सेट हे या नहीं है अगर मैं आपसे पूछा उठ आ Don it Will Runsаться है और यह क्या है एक दम रत में फैक्स वेल्लीव है किसी तो है निए थरटीन मंठ हो जाएंगी ए set of months of a year of a year is finite set और क्यों है finite set because it has 12 elements कितने elements होते हैं 12 elements होते हैं 12 elements का मतलब क्या है कि यहां पर 12 महीने होते हैं यह हमें पता है तो यहां पर क्या हो जाएगा यह इसको मैं आपको लिख के बताती हूं वैसे आपको स्कीन पर दिख रहा होगा यहां पर क्या चल रहा है यहां यह नहीं पता कि इसका 123 so on is an infinite set यह क्या है एक infinite set है क्योंकि हमें नहीं पता कि इसमें कितने elements हो सकते हैं हमें नहीं पता कितने elements है infinite elements से सेट के अंदर हम बोल देंगे कि यह क्या है एक infinite set है और यह elements देखकर के हमें क्या लग रहा है यह किस चीज का सेट हो सकता है natural numbers का सेट हो सकता है 123 है so on infinity तक जा रहा है तो हम बोल देंगे यह सेट किसका है natural numbers का है हो गया आपका second part complete hope so आपको समझ में आ रहा होगा मैं आपके क्या करवारी हूं थर्ड पार हमसे बोल रहा है आपके पास यहाँ पर जो है numbers given है one two three so on आपसे बोला गया है 99 and 100 अब मुझे बताओ यह finite है कि infinite है तो भाई देखो यहाँ पर मुझे last number पता है ना कि 100 तक जाने वाला है one से शुरू हो रहा है hundred तक जा रहा है यानि कि मुझे पता है कि last number hundred होने वाला है set का यानि कि क्या है finite set है तो बोल देंगे this is a finite set अब यहाँ पर आपको दीदी यहां पर भी dot dot line चल रही है यहां पर भी dot dot line चल रही है आपने इसे infinite बोल था है क्यों है finite set ठीक है because it has hundred numbers कितने numbers है hundred numbers है hundred elements हाँ पर elements लिखते हो ठीक है set के अंदर क्या होते है elements होते हैं तो elements लिखते है अब fourth part करते है fourth part हम से बोल रहा है the set of positive integer greater than hundred हमें क्या लिखने है positive integer लिखने है hundred से जादा अब मुझे बताओ कि एक finite set होगा की नहीं होगा तो देखो positive integer hundred से बड़े अना hundred से बड़े positive integer तो भाई hundred से बड़े तो बहुत सारी positive integer होते हैं और हमें यह नहीं पता कि कहां तक जाएंगे क्योंकि hundred से बड़े तो infinity positive numbers होंगे positive integers होंगे हमें यह थोड़ी ना पता है क्यों numbers का end number कौन सा होगा last number कौन सा होगा तो last element के बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है हम यहां पे बोल देंगे कि it is a infinite set it is a infinite set अब यहां पर यह confusion मत रखना दिमाग में कि इसने hundred बोला है तो भाई उसने बोला कि hundred से बड़े अगर वो बोलता कि hundred तक के positive integers तब हम बोलते कि एक finite set है लेकिन इसने बोला हंड़े से बड़े positive integers हम यहां पर बोलेंगे कि क्या है कि इन फाइनाइट है कि इन फाइनाइट पॉजिटिव इंटीजर्स greater than hundred आ रहा है इन फाइनाइट इन नंबर की वो तो इन फाइनाइट होगे न नंबर के अंदर भी उनके तो बहुत सारी नंबर होंगे हमें थोड़ी ने पता है कि last number कौन सा होगा उन positive integers का तो फॉर्थ पार्ट भी complete हो गया बात कर लेते हैं फिफ्पार्ट की तो फिफ्प this four prime numbers less than 100 तो इसने क्या बोला की prime number बताने हमें less than 100 तो देखो भाई उसने यहां पर हमें enter number कि 100 से छोटे प्राइम नंबर बताने हैं तो यह क्या हो जाएगा univite हो जाएगा धा हमें पता है कि 100 से छोटे बताने यहाँ पर उसने ब leaning expect यहाँ था है हुंद से छोटे धाने हैं 140 0 अलेस देन dzieci यह लिखते हैं यहां पर अगर पताई कि 100 से चोटे कितने जैसे कि 25 नंबर्स होते हैं तो आप इहां पर ये लिख सकते हो, अगर ये लाइन नहीं पता हो, आप क्या करोगे, यहां पर लिखोगे, इड is a finite set, बिकोज, प्राइम नमबर less than 100, और, finite, एलिमेंट्स ठीक है यह लाइन लिख सकते हो अगर यह चीज नहीं पता है तो यह लाइन लिखते हो ठीक है अब बात करते हैं थर्ड क्यूशन की यहां पर सेकंड क्यूशन कंप्लीट हो गया थर्ड क्यूशन में हमसे बोल रहा है स्टेट वेदर इच ओफ फॉलोविंग वो फाइनाइट होंगे कि इंफाइनाइट होंगी अब देखो भाई यह हमारी देखो यए यू होती है कि नहीं होती है यह x-axis होती है कितनी लाइस बना दो आपर कितनी लाइसबना दो कितनी linie बन जाएंगी हितनी विए है ना हम घिलती न हमाद हरो कितनी lines होंगी parallel कितनी भी हो सकती हैं या ऐसे नीचे भी जा रही होंगी कोई तो हम यह जगिन थोड़ी न सकते हैं तो हम बोल देंगे कि यह क्या है infinite है this is infinite set और यह क्यों है because the lines parallel to x-axis is not countable आप यह लिख देना because lines parallel to x-axis is not countable उनको हम count नहीं कर सकते हैं कितनी यह है ठीक है यहाँ पर आपका first part complete हो गया अब बात करते हैं second part की second part हमारे पास है the set of letters in English alphabet हमें बताना है कि एक English alphabet में जो letters का set होता है क्या वो finite set है या फिर infinite set है अब भई यहाँ पर simply पूछा है ABCD बता दो ABCD finite होती है इंफाने होती है हमें पता कितने element होते है ABCD के अंदर कितने alphabet होते है 26 alphabet होते हैं थो हमें पता है अब 26 alphabet होते हैं थो हम यहाँ पर बोल रहें कि यह क्या है finite set है यहाँ अब आप लिख दो this is finite set अब यहाँ पर reason भी बता दो क्यों because it have 26 elements हमें पता ही कि abicity के अंदर कितने elements होते हैं 26 elements होते हैं यह क्या हो जाएगा finite set हो जाएगा अब आत करते हैं 3rd question की the set of numbers which are multiple of 5 अब हमें ऐसे numbers का set बताना है जो कि 5 से multiple होते हैं या फिर मैं बोल दूँ 5 5 से divide होते हैं. तो जो एसे तहां सारी numbers होंगें 5 से 5 से 5 वी डिवाइड होता है 25 वी डिवाइड होता है 20 हूं 15 वी डिवाइड होता है सारी numbers नंबस हैいう जाए भाई आप इंको counting ने कर सकते हैं क्यों क्न फिर मेंyt कुर नहीं रभी सकते हैं?" इंफाइनाइट सैटे बिकाज को तो किनियो एतने अच्छी नियुआ है मिझा बटाते हैं,"希望 me watch it in virtual chat ум कर दो किने अच्छ राइटिंग hy और मिख़े चुम करते है बात करते हैं हैं कि फाले पार्ट पूर्द पार्टे the set of animals living on the earth अब मुझे बताओ कि ये finite set है या नहीं है सभी elements और सभी जानवर जो कि इस अर्थ पर रह रहे हैं क्या ये finite set होगा या नहीं होगा तो भई ये होगा की नहीं होगा आपको मुझे बताना है ठीक है ये मैं आपके उपर छोड़ जो ठीक है उनको हम देख सकते हैं कि हाँ भाई ये इतने ही elements animals है यहाँ पर तो यहाँ पर हम बोलने कि एक finite set है तो यहाँ पर लिखते है ना this is a finite set because the animals on earth is finite in number ठीक है तो यहाँ पर आप ऐसे लिख देना पूरी line हम बसे लिखी नहीं जारी यार सारे questions ऐसे ही आ रहे है this is finite आगे का आप लिखते है ना fifth part आपसे बोल रहा है the set of circle passing through the origin 0,0 हमें बताना है कि 0,0 origin से जतने भी circle pass होंगे यह finite होंगे या फिर infinite set के होंगे तो देखो सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ origin क्या होता है बताना है यह जो जगह होती है इसको बोलते औरिजिल यह होता है 0,0 अभी इस point से जितने भी circle pass out होंगे क्या वह finite number में होंगे देखो भाई कि इतने भी circle हो सकते जैसे कि एक circle ही हो गया फिर बापस से जो है एक circle ऐसे बन गया फिर एक skills also by specific इस point से तो कितने ही circle pass out होंगे अब हमें यह थोरी नॉट ही ना पता है कि जिल्ट कृतों सत्वयागा संसितों कि theme 3rd question हें करा हम ने संद्री प्राने पर स्द्रीध दाते हैं है in the following state whether a is equal to b or not हमें बताना है कि जो set a है वो set b के equal है या नहीं है ठीक है set a set b के equal कब होगा जब set a के अंदर जितने elements है वो set b के अंदर भी होंगे बस यहीं चीज होती है na a is equal to b की अब बात कर लेते हैं first part की तो first part में हमें here हैं पर बोला गया है कि हमारे पुस्ट a है set a के के अंदर elements है a b c d अब set b हमारे पास है उसके अंदर elements है DC DC b है अब मुझे बताना है यहाँ पर is equal to to b है या पिर नहीं है तो सबसे पहले नहीं हैं यहाँ से Koloff here नहीं अಠाना है यह औहरी है यहाँ elements यहां पर हैं उतने ही elements यहां पर हैं तो हम बोल देंगे कि a is equals to b है बस बात खत्म ठीक है same number of elements है तो यह क्या है a is equals to b है अब बात कर लेते हैं second part की second part हमसे बोल रहा है कि हमारे पास कोई set a है set a के अंदर elements है four eight twelve sixteen और set b हमारे पास है उसके अंदर elements है eight seven Eighteen अब हमने बताना है कि है इस है है या नहीं है तो देखो भाइ यहां पर 4 है यहां पर 4 है यहां पर 8 है यहां पर 12 है यहां बॉल देंगे कि a जो है not equal है b क्योंकि यहां पर same number of elements नहीं है यह यहां है यहां पका second question 4 6 8 10 ठीक है और सेट B हमें यहाँ पर गीवन है एक्स सच देट एक्स पॉजितिव इवन एंटीजर एंड एक्स की जो वैल्यू है वो जो है 10 से छोटी है और 10 के इक्वल है अब हमें बताना है कि यहाँ पार यह दोनों सेट जो है इक्वल होंगे या नहीं होंगे तो B हमारे पास क्या बोला उसने B क्या है एक पॉजिटिव इंटीजर है जिसकी जो वैल्यू है वो क्या है 10 से छोटी है और 10 के इक्वल भी है तो पॉजिटिव इवन इंटीजर अब इवन इंटीजर 10 से छोटे हो 10 के इक्वल इवन इंटीजर बता दो मुझे 10 तक की इवन देखो A और B इक्वल है कि नहीं है फटाफचे देख लो इक्वल है भाई जितने elements यहां पर उतने elements यहां पर हम बोल देंगे जो है A is equals to B है अब फोर्ट पार्ट कर लेते हैं तो फोर्ट पार्ट हमें यहां पर बोल रहा है कि हमारे पास कोई set A है set A के अंदर हमारे पास उस 35 30 So on चलता जा रहा है अब यहां पर देखो अगर में A set की values निकालों का multiple 10 का multiple कौन-कौन से numbers होते हैं एक तो 10 ही होगा 10 का multiple एक तो 10 ही होगा एक 20 होगा, multiple का यहां पर मतलब है 10 से divide होने वाले numbers, अब 10 से कौन-कौन से number divide हो सकते हैं, 10 से 10 divide होगा, 10 से 20 divide होगा, 10 से 15 तो divide होने से रहा, अब 10 को जो है, 10 से 15 को divide करो, हो जाएगा, नहीं होगा न, यहां पर हम बोल देंगे कि 10 से divide होने वाले numbers, ऐसे से होंगे कुछ, तो य यहाँ पर 10 है, यहाँ पर 10 है, यहाँ पर 20 है, यहाँ पर 30 है, यहाँ पर 30 है, यहाँ पर 30 है, लेकिन इसके अलावा भी set B के अंदर 15 है, set B के अंदर 25 है, जो कि set A के अंदर नहीं है, है न, तो हम बोल देंगे कि यहाँ पर जो set A है, वो not equal है, set B के, तो fourth part आपका हो गया, hope so आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पर आपका fourth question भी complete होता है, बात कर लेते हैं fifth question की तो fifth question हमसे बोल रहा है, are the following pair of sets equal, give reason हमें बताना है कि यहाँ पर जितने भी set नीचे given है, क्या वो equal है या फिर नहीं है, और इसका हमें reason भी देना है, ठीक है तो यहाँ पर first part हमें given है, आपको दिखी रहा होगा, a हमारे पास set है जिसके अंदर elements है 2,3 और b हमारे set है जिसके अंदर elements है as such that x is a solution of x square plus में 5x plus में 6 is equals to 0 अब सबसे पहले तो हमें क्या करना है, b को solve करके बताना है ठेक हो, सबसे पहले तो b को solve करेंगे, तो x is square plus में 5x plus मैं 6 is equals to 0 यह हमTrauna been given है इसको solve करना पड़ेगा सबसे पहले तो इसको कैसे करेंगे, splitting the square method से करेंगे कैसे करते है ? Guardian the square method करने पर जो है क्या यह उटा बूल दिया था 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 5 को करना होता है 6 को निंगर देखेंगे अब 5 x को ऐसे कौन से निंबर्स में ब्रेक करूं जैसे कि अगर मैं 2 और 3 में ब्रेक कर दूं तो 5 x को अगर मैं यहाँ पर लेख दो 2 x प्लस में 3X, तो 2X प्लस 3X किता होता है, 5X होता है, और अगर मैं यहीं पर 3 को 2 से मल्टिप्लाइ कर तू, क्या आएगा, 3, 2 सा 6, तो यह नंबर आ जाएगा, तो यहाँ पर मैंने क्या कर रहा है, सही ब्रेक कर रहा है, प्लस में 6 to 0, अब देखो, अब यहाँ पर क्या 3 को जो है, यहाँ पर बाहर निकाल लेंगे, 3 को निकालते हैं, यहाँ पर 3X था, तो X बचेगा, फ्लस में, 3 2 सा 6 होता है, तो यहाँ पर 2 आजाएगा, is equal to 0, अब हम क्या करेंगे, एक बार तो इसको लिख दो, x plus 3, यहाँ पर ऐसे लिख देंगे, फिर हम क्या करेंगे, x 2 को एक बार लिख देंगे, यहाँ पर जाएगा, x plus 2 is equal to 0, यहाँ पर अगर मैं x की values निकालूं, तो एक तो x की value आजाएगी, minus 3, और x की value आजाएगी, minus 2, यही values होंगी, है न, तो हमारे पास जो b होगा, set b, उसके अंदर कौन-कौन-स elements होंगे, एक तो होगा, minus 2 और एक ह set b के elements होंगे, तो हमारे पास set a क्या था, set a हमारे पास था 2, 3, 2, 3 था, set b हमारे पास है, minus 2, minus 3, तो क्या यह equal होंगे, जो 2 है, वो minus 2 के equal होता है, जो 3 है, वो minus 3 के equal होता है, नहीं होता, हम बोल देंगे कि जो a है, वो not equal है b के, यहाँ पर आपका first part complete हो गया, hope so आपको समझ फोलो वर्ड में जितने letters है, उनका set क्या है, उनका set है a, और set b हमारे पास है, वुल्फ के अंदर जितने भी elements है, जितने भी letters है, उनका set, अब देखो भाई, क्या यह दोनों equal होंगे की नहीं होंगे, तो मैंने आपको पहली exercise जब करवाई थी, exercise 1.1, तो उसका concept मैंने आप को बताया था, तो मैंने आपसे कहा था, कि एक set के अंदर हम किसी भी same element को सिर्फ एक बार लिख सकते हैं, जैसे कि यहां पर follow है, हम यहां पर इस set के अंदर कितने elements होंगे, एक तो F होगा, एक O होगा, फिर L आएगा, अभी जो second L है ना, इसको हम दुबारा से नहीं लिखे क्योंकि set के अंदर कोई भी element जो होता है, वो repeat नहीं होता, यहां पर सिर्फ एक वार L आएगा, अभी हमने पहले लिख दिया, इसको भी हम नहीं लिखेंगे, last element होगा W, अभी हां पर इन दोनों sets को मिलान करो, यहां पर W है, यहां पर O है, यहां पर O है, यहां पर L है, यह हमारा question number 6, so question number 6 आपको screen के ओपर दिख रहा होगा, ठीक है, अच्छे से देख लो, अभी हां पर हमसे बोला question number 6 में, from the sets given below, select equal sets, हम यहां पर क्या करना है, equal sets select करने है, अब कौन सा set, कौन से set के equal हैं, यह हमें बताना है, so set A हमें given है, 2, 4, 8, 12, set B हमें given है, 1, 2, 3, 4, set C हमें given है, 4, 8, 12, 14, set D हमें given है, 3, 1, 4, 2, तो यहां पर आप देखो, कि जो set B है, set B की value है, 1, 2, 3, 4, है ना, और set D की value हमारे पास है, 3, 1, 4, 2, अब मुझे बताओ, कि यह दोनों equal है, विल्कुल equal है, यानि कि यहां पर जगा B is equals to D, ठीक है, अब आगे पढ़ो, आगे उसने E set हम minus 1,1, फिर उसने F set बोला है, 0,1, G set हमारे पास, 1, minus 1, यहां पर आप देखो, set E हमारे पास है, minus 1,1, set G हमारे पास है, 1,1, तो देखो, यहां पर आप देखना, minus 1 है, यहां पर minus 1 है, यहां पर minus 1 है, यह वाला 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 minus 1 है, यह वाल समझ में आया होगा अगर कहीं पर भी डाउट आता है तो हम इस पूल सकते हैं में जरूर से आपका डाउट क्लिये करने की कोशिश करूँगी और अगर आपको जो है आपको प्रोड पर मिन्न एक्सवार्ट समझा दिया है कोई कोई दिखकत अर्य अब को समझ में नहीं नहीं देखें तो भाई chapter बिल्कुल समझ में नहीं आएगा उपर से निकलेगा तो अगर आपके अभी जो है उपर से निकल रहा है कोल भी topic तो आपको जो है वो वीडियो देखनी जरूरी है ठीक है और अगर वीडियो देखनी के बाद में भी कुछ समझ में नहीं आ रहा तो फिर अगर आपको में वीडियो समझ में आ रहे हैं तो यहां पर इस वीडियो को यहीं पर करते हैं exercise 1.2 यहां पर complete हो गई है नेक्स वीडियो के इंदर हम exercise 1.3 पढ़ेंगे तो चलिए मरते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए टेक कियर